हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं लेट Study और आज हम एक ऐसी वीडियो करेंगे जिसमें हमको ये पता चलेगा कि जो ब्रिटिशर्स आए थे उन्होंने जो इंडिया पे राज किया है वो एक Accidental था या फिर Intentional था, मतलब वो अचानक से कुछ ऐसा हुआ था या फिर वो एक सोची समझी साजिश थी जो इंडिया को जो है वो मतलब इंडिया के ऊपर वो राज करके चले गए। ठीक है, तो इसके बारे में आपको बड़े अच्छे से बड़े अच्छे से डिटेल से आपको एक एक फैक्ट के बारे में अच्छे से बताऊंगा। ठीक है, तो लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा। स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। देखो, स्टार्टिंग में अगर मैं बात करता हूँ, कुछ हिस्टोरियन थे, ओके, इतिहासकार जिसको आप बोलते हो, तो वो कुछ ऐसे हैं कि जो ब्रिटिशर्स की तरफ लिखते हैं और जो कुछ ऐसे हैं जो ब्रिटिशर्स के ख़िलाफ़ लिखते हैं। अब हम बात कर लेते हैं जो इनकी तरफ लिखते हैं, जो इनके जो है वो फेवर में थे, ये कुछ इनके फेवर में थे, उनके आस्पेक्ट क्या था, ओके, उनका एस्पेक्ट क्या था, वो क्या बोलते हैं। वो बोलते हैं कि साहब जो है ये ब्रिटिशर्स जो स्टार्टिंग में आए थे वो बिल्कुल एक व्यापारी के रूप में आए थे। कहाँ पे आते हैं जी ये? ये एक बिल्कुल व्यापारी के रूप में आते हैं, एज एन ये ट्रेडर आए थे इंडिया में। इनका बिल्कुल पीसफुल तरीके से ट्रेड करना ये चाहते थे, ऐसा नहीं है कि किसी के भी साथ ही लड़ाई करेंगे। अगर ये लड़ाई करेंगे तो फिर इनके जो है वो व्यापार को नुकसान होगा, और कोई व्यापारी ऐसा क्यों चाहेगा कि उनके व्यापार को नुकसान हो। ठीक है, तो ये कोई भी ऐसा प्री प्लान नहीं था। ठीक है, वहाँ पे जो है वो ऐसा, अगर इन्होंने राज किया भी है, अगर चलो वहाँ पे आए और इन्होंने राज किया, इन्होंने राज नहीं किया ये बोलते हैं, इन्होंने तो जो है वो सेवा की है, लोगों को अच्छा जीवन दिया है, इंडियंस को अच्छा जीवन दिया है, उनको रेलवे दी है, उनको एजुकेशन दी है। ओके, इस तरीके की चीज़ें ये बोलते हैं कि ब्रिटिशर्स ने तो इंडियंस को ऊपर उठाया है। अब कुछ ऐसे हैं जो बोलते हैं कि नहीं जी, जो इनके अगेंस्ट में हैं, वो बोलते हैं ऐसा कुछ नहीं था। ये बोलेंगे अगेंस्ट के कि ये तो सब कुछ प्री प्लान था, ये उस आइडियोलॉजी से आए थे जहाँ पे ये बोला जाता है जहाँ पे आप जाओगे वहाँ के एरिया को, टेरिटरी को जो है वो हथिया लो, वहाँ की जो एरिया है उसको आप एक्वायर कर लो। ओके, उस आइडियोलॉजी से ये आए थे और ऐसा ही इन्होंने आराम आराम से यहाँ पे आकर के वो किया है। अगर ऐसा होता कि यहाँ पे ये ट्रेड करने आए थे और ऐसा कुछ नहीं करना था कि यहाँ पे राज नहीं करना था, तो इन्होंने जो है बैटल ऑफ प्लासी में, ओके, सत्रह सौ सत्तावन में जो युद्ध हुआ था सिराजुद्दौला के समय, ओके, वो क्यों जीता था? कॉन्स्पिरेसी करके, षड्यंत्र करके इन्होंने जीत लिया था। वो ट्रेडर करने के लिए थोड़ी ना आए थे, ये ट्रेड करने के लिए, ये तो यहाँ पे राज करने के लिए आए थे। तो इस तरीके की बातें जो है वो इसमें बताई गई हैं। ओके, तो इसमें अब बात ये आ जाती है कि असलियत में जो है वो हुआ क्या था।
असलियत में इसकी सच्चाई क्या है वो मैं आपको बताऊंगा और बड़े अच्छे से आगे भी आपको डिटेल में ये मिलेगा, पूरी वीडियो देखिएगा। असलियत में इसका जो था वो इनके बीच का रास्ता था। बीच का रास्ता कैसा था? स्टार्टिंग में ये एज एन ट्रेडर आए थे। क्या थे? एज एन ट्रेडर आए थे, एज एन ये व्यापारी आए थे कि हमको यहाँ पे व्यापार करना है, ओके, मसालों का, चाय का जो है यहाँ पे वो व्यापार करना है, जिसकी अच्छी खासी डिमांड थी यूरोपियन मार्केट में। जब ये यहाँ पे आते हैं 1600 के बाद यहाँ पे ये अपना सब कुछ जो है स्टार्ट करते हैं। जब यहाँ पे आते हैं तो देखते हैं कि बहुत ज़्यादा स्टेट्स हैं, बहुत अलग-अलग एक लोकल रूलर हैं जो एक दूसरे के खिलाफ हैं। ओके, यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे कोई यूनिटी नहीं है, बहुत ज़्यादा राजा हैं और वो एक दूसरे के खिलाफ हैं। क्या है जी, जो राजा थे वो एक दूसरे के खिलाफ थे। तब ये देखते हैं अगर हम किसी तरीके से लोकल पॉलिटिक्स में आ जाएं, लोकल पॉलिटिक्स में ये आ जाएं तो वहाँ से इनके ट्रेड को एक बहुत अच्छा बेनिफिट मिलने वाला था। तो इसी वजह से यहाँ की सिचुएशन को देखकर इन्होंने फैसला किया है कि अब जो है हम वहाँ पे एंटर करेंगे। स्टार्टिंग में लगभग 1750 तक, ओके, कहाँ तक, 1750 तक इन्होंने जो है वो सब कुछ देखा। ब्रिटिशर्स को आगे जाके बताया अपने एडमिनिस्ट्रेटर को, तब वहाँ से बोला गया कि अब आपको वहाँ की टेरिटरी को एक्वायर करना है। ये किसने बोला है जी, किसने बोला है ये? ये जो ब्रिटिशर्स की एडमिनिस्ट्रेटर थे इंग्लैंड में, उन्होंने ऐसा बोला है कि आप वहाँ जाके एक्वायर करोगे। और तब जब सत्रह सौ सत्तावन में बैटल ऑफ प्लासी होता है, उसमें ये कॉन्स्पिरेसी करके जो है इसको बैटल ऑफ प्लासी को वो जीत लेते हैं। अब ये बैटल ऑफ प्लासी को जीत लेते हैं। फिर 1761 में जो है वो पानीपत का थर्ड बैटल हो जाती है, थर्ड बैटल हो जाती है जी पानीपत की, जिसमें जो है वो, अ, मराठा जो है हार जाते हैं, अहमद शाह अब्दाली जो है वहाँ पे जीत जाता है। इस तरीके से पावर का भी ट्रांसफ़र वहाँ पे हुआ। तो इस बीच में इन्होंने वहाँ पे देखा कि अब ये अच्छा समय है जब यहाँ पे बड़े-बड़े राजा टूट चुके हैं, अब हम यहाँ पे जो है अच्छे से अपना राज कर सकते हैं। तब इन्होंने फिर ये राज करना जो है स्टार्ट किया था। अब आप जैसे कि यहाँ देखोगे शुरुआत में तो बस ये एज एन ट्रेडर ही आए थे, बट फिर ये आराम आराम से क्या करते चले गए जी, जीतते चले गए। अब हम बात आपके दिमाग में ये भी आई होगी क्या जीतना इनके लिए इतना आसान था? ऐसा नहीं था कि यहाँ पे अच्छे राजा नहीं थे, उनके पास अच्छे आर्मी नहीं थी, उनके पास अच्छी लीडरशिप नहीं थी, उनकी क्वालिटी नहीं थी लड़ने की, ऐसा सब कुछ था। तो फिर ये कैसे जीत गए?
कुछ ऐसे जो है वो पॉइंट है जो अभी मैं आपको बताऊंगा कि ये इसके बावजूद भी जो है वो कैसे जीत चुके थे ये, ठीक है। चलिए <clears throat> देखो यहाँ पे जो है वो आराम आराम से ये जीतते चले गए, ठीक है। इस वीडियो इसमें पिक्चर में जो भी आपको बड़े आसानी से जो है वो क्लियर कट दिखाया गया है। इनकी जो अच्छा इनके कारण देख लेते हैं जिसके कारण जो है ये ब्रिटिशर जीतते हैं। सबसे पहला कारण तो ये रहा था जी, इनके पास जो भी आर्म्स हैं, आर्म्स का मतलब आप समझ रहे हो, जो भी इनके पास बंदूकें हैं, इनके पास जो भी तोपें हैं, वो क्या थी जी, वो हाई टेक्निक की थी। वो हाई टेक्निक की थी मतलब उनकी जो फायरिंग रेंज थी वो भी ज़्यादा थी और उनकी जो स्पीड थी वो भी हमारे पास भी थी, इंडियंस के पास भी थी, बट उनकी स्पीड और रेंज उतनी नहीं थी जितनी इनकी थी। दूसरा कारण क्या था, इनके पास जो आर्मी थी के जो इनके सैनिक थे वो वेल ट्रेंड थे और हमारे पास ऐसे सैनिक नहीं थे जो वेल ट्रेंड हो। इसके लिए ये इनको जो है रेगुलर सैलरी देते थे। ये क्या देते थे, इनको रेगुलर सैलरी देते थे, जिससे जो है इनके पास अच्छी जो है वो आ, मतलब एक मन वाले, एक अच्छी इच्छा शक्ति वाले जो है क्या थे, आर्मी थी जो अपने देश के लिए लड़ती थी। यहाँ पे आप देख भी सकते हो वेल ट्रेंड आर्मी थी इनके पास, ठीक है। ये इनको जो है वो लीडर हैं इनके ये, ठीक है। इस तरीके ये देखो इनके पास जो वेपन है उनकी भी क्वालिटी जो है वो हाई थी। अब जाहिर सी बात है अगर ऐसा कुछ रहेगा तो कंपनी को फ़ायदा होगा, आसानी से वो जीत पाएंगे। इनके जो ऑफिसर से अभी आपने देखा है, इनके जो ऑफिसर थे उनकी स्किल भी बहुत अच्छी थी, मतलब उनके पास जो लीडरशिप क्वालिटी थी वो भी अच्छी थी, ब्रिलियंट इनके पास लीडरशिप क्वालिटी थी। और जो मैंने सैलरी की बात की है इसका मतलब ये था कि इनका जो फाइनेंशियल बैकअप था, ओके, इनका जो फाइनेंशियल बैकअप था वो भी अच्छा था। पैसे की एक लड़ाई में बहुत ज़्यादा अहम एक हिस्सा वो निभाता है, ओके। तो इस तरीके से जो है इनके पास सभी चीज़ें बेस्ट थी। अब जो बेटर और बेस्ट में जो कंपटीशन था उसमें बेस्ट जो है वो जीत गया। इस वजह से जो है वो ब्रिटिशर्स ने हमारे ऊपर राज किया है। तो स्टार्टिंग में एज एन ट्रेडर आए, बट उसके बाद इन्होंने देखा कि यहाँ पे तो सिचुएशन कुछ और है, और उस सिचुएशन को देख करके इन्होंने अपना अपनी स्ट्रेटजी बदली और यहाँ पे फिर ज़्यादा प्रॉफिट कमाने के लिए यहाँ पे इन्होंने राज किया, लोकल पॉलिटिक्स में आए, आराम आराम से सब कुछ ख़त्म करते चले गए और अपना जो है इन्होंने यहाँ पे राज स्थापित किया है। तो इस तरीके से जो है ये पूरी वीडियो थी। वीडियो अच्छी लगी होगी। Okay, thank you.